Fatehabad के Ratia ब्लॉक के गांव कलोठा के सरपंच के साथ बीडीपीओ कार्यालय में मारपीट किए जाने का मामला सामने आया है। हालांकि सरपंच से मारपीट करने वाले आरोपी पक्ष का कहना है कि सरपंच ने पहले गाली गलौज किया और इसी के बाद झगड़ा शुरू हुआ और नौबत आपसी हाथापाई तक आ गई। मारपीट की घटना मौके पर लगे सीसीटीवी में कैद हो गई। फिलहाल मामले में सरपंच की ओर से पुलिस को शिकायत दर्ज करवाई गई है तो दूसरी तरफ सरपंच के साथ मारपीट करने के आरोपों से घिरे दूसरे पक्ष के एक व्यक्ति को चोटें लगी है जिसे अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। बीडीपीओ कार्यालय में सरपंच के खिलाफ एसडीएम कार्यालय से पैसे के लेन देन और अन्य शिकायतों संबंधी जांच को लेकर दोनों पक्ष तलब किए गए थे। बीडीपीओ कार्यालय के एसपीओ ने बताया कि सरपंच सुरजीत सिंह के खिलाफ कुछ शिकायतें जांच के लिए बीडीपीओ कार्यालय में आई थी जिस पर सरपंच और शिकायतकर्ता पक्ष को जांच में शामिल होने के लिए बुलाया गया था। पंचायत अधिकारी का कहना है कि दोनों पक्षों को सुना गया और सरपंच के खिलाफ आरोप बेबुनियाद पाए गए। जांच पूरी करने के बाद जैसे ही अधिकारी अंदर गए तो दोनों पक्षों के बीच पीछे से मारपीट हो गई। सरपंच ने आरोप लगाया कि बीडीपीओ कार्यालय में मारपीट करने वाले लोग पहले से घात लगाकर बैठे थे और उन्होंने मौका पाकर मारपीट की। वहीं दूसरी तरफ अस्पताल में भर्ती दीपक कुमार ने बताया कि आरोप लगाया कि सरपंच के खिलाफ एसडीएम कार्यालय और सीएम विंडो में शिकायत दर्ज करवाई हुई है जिसकी जांच के लिए बीडीपीओ कार्यालय में बुलाया गया था। सरपंच से गांव में सरकारी सड़क निर्माण कार्य के रुपए लोगों ने लेने हैं लेकिन रुपए देने में सरपंच आनाकानी कर रहा है। शिकायत की जांच के दौरान बीडीपीओ कार्यालय में सरपंच ने दुर्व्यवहार किया और गाली गलौज की और इसी को लेकर उसके साथ मारपीट हुई। फिलहाल मामला पुलिस तक पहुंच गया है और आगामी जांच पुलिस कर रही है।
ਮੇਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਮਾਮਲਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜੀ। ਸੀਐਮ ਵਿੰਡੋ ਮੇਰੇ ਹੋਰ ਤੇ ਲਾਈ ਸੀ, ਉਹ ਲੜਨ ਦੀ ਮਨਸ਼ਾ ਨਾਲ ਉਰੇ ਆਏ ਸੀ। ਮੇਰੀ ਪੁਰਾਣੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰੰਜਿਸ਼ ਹੈਗੀ ਤੇ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਅੰਦਰ ਵੜਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਇੱਟਾਂ ਤੇ ਇੱਟਾਂ ਨਾਲ ਤੇ ਲਾਠੀਆਂ ਨਾਲ ਹਮਲਾ ਕਰਤਾ।
ਪੁਰਾਣੀ ਰੰਜਿਸ਼ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਮਲਾ ਸੀਐਮ ਵਿੰਡੋ ਕਿਸ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਲਾਈ ਹੋਈ?
ਹਾਂ ਹਾਂ। ਸੀਐਮ ਵਿੰਡੋ ਤਾਂ ਹੋਰ ਨੇ ਲਾਈ ਸੀ ਜੀ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਜੀ।
ਅੱਛਾ।
ਮਾਮਲਾ ਜੀ ਮੰਨ ਲਓ ਸਰਕਾਰੀ ਸੜਕ ਬਣੀ ਸੀ ਜੀ, ਉੱਥੇ ਮਿੱਟੀ ਸਿੱਟੀ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਟਰੈਕਟਰ ਟਰਾਲੀ ਲਾਇਆ ਸੀ ਜੀ, 9000 ਰੁਪਇਆ ਲੈਣਾ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਕੇਸ ਕਰਕੇ ਜੀ ਐਸਡੀਐਮ ਤੇ ਮੰਨ ਲਓ ਲਾ ਰੱਖੀ ਸੀ ਦਰਖਾਸਤ ਤੇ ਬੀਡੀਓ ਨੇ ਬੁਲਾਇਆ ਸੀ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਮੰਨ ਲਓ ਕੀ ਰੋਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ, ਤੁਸੀਂ ਮਿ- ਕੀ ਕੰਮ ਕਰਿਆ, ਕਾਹਦੇ ਪੈਸੇ ਲੈਣੇ ਨੇ, ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਸਾਰੀ ਕਾਰਵਾਈ ਪੂਰੀ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ਉੱਧਰੋਂ ਸਰਪੰਚ ਆਇਆ ਜੀ, ਸਰਪੰਚ ਨੇ ਆਂਦੇ ਹੀ ਬਸ ਬਕਵਾਸ ਬੋਲਿਆ ਜੀ, ਗਾਲੀ ਗਲੋਚ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉੱਥੋਂ ਹੱਥਾ ਪਾਈ ਹੋ ਗਈ।
ਕਾਹਦੇ ਪੈਸੇ ਲੈਣੇ ਆਏ ਸੀ?
ਪੈਸੇ ਤਾਂ ਮਿੱਟੀ ਸਿੱਟੀ ਜੀ, ਸਰਕਾਰੀ ਸੜਕ ਬਣੀ ਸੀ।
ਕਿੰਨੀਆਂ ਮਿੱਟੀ
ਤੀਹ ਟਰਾਲੀਆਂ ਸੀ ਜੀ, ਨੌ ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਈਆ ਜੀ।
तीन चार शिकायतें थी सी विंडो पर लगी हुई थी। भी सरपंच हमारे को जो कार्य किया है कलोठे गांव के अंदर पैसे नहीं दे रहा, तो उनकी शिकायत सुनने के लिए वो बुलाए गए थे। न्याऊ राम पुत्र लालचंद, पालचंद पुत्र दर्शन सिंह और दो और व्यक्ति और थे जो शिकायत इसने की थी। उन्होंने कहा भी हमारे पैसे नहीं दे रहे, तो हमने उनके बयान दर्ज किए, लेकिन जो ये शिकायत की है इसमें ज़्यादा कोई सच्चाई नहीं है। इनका आपस का ही कोई लड़ाई झगड़े का पहले का मामला है सरपंच के साथ, और सरपंच बेचारा कुछ नहीं कह रहा था इनको। सरपंच के साथ इन्होंने ज़बरदस्ती की है, मार कुटाई की है और कुछ ऐसे शब्द भी कहे हैं जो इन्होंने नहीं कहनी चाहिए, जातिवाचक शब्द कहे हैं, लेकिन उसमें मैं जाना नहीं चाहता। और मैं जब बयान लिए थे तब यहाँ लड़ाई नहीं हुई थी। मैं बयान लेकर और बुर्ज गया हुआ था गांव में शिकायत सी विंडो को देखने के लिए, तो उसके बाद ये सब घटनाक्रम हुआ है।